है इसका?
देखिए, बिल्कुल पहले आप सब भाइयों का मैं स्वागत करता हूँ, आपने अपनी कीमती समय निकाला है। मेरा आज प्रेस कॉन्फ्रेंस देने का बहुत सारे मुद्दा है। अ, सबसे पहली बात है, मुझे मेरा नाम शेख इमरान है और मैं अनंतनाग का रहने वाला हूँ। तीन अरसे से मैं बीजेपी के साथ रहा हूँ, एज ए स्टेट सेक्रेटरी के पद पर मैं काम कर रहा था और हाल ही में मैंने फिर बीजेपी में रिज़ाइन किया है और बीजेपी ने मुझे, वहाँ की लोकल लीडरशिप ने मुझे दबाव डाला है, मुझे ज़्यादा एक्टिविटी नहीं करने दी है। और दूसरी बात यह है कि सिक्योरिटी का भी मेरा बड़ा इश्यू है। अगर हम बात करेंगे कि अनंतनाग के सारे इलाकों में सबसे लोग ज़्यादा मेरे साथ ही हैं। अगर हम ग्राउंड सतह पर जाएंगे तो आप मेरे वीडियोस भी यूट्यूब या सोशल मीडिया पे आजकल ज़्यादा एक्टिविटी में रहता हूँ, काफ़ी लोगों का साथ है। और सिक्योरिटी की बात मैं करता हूँ कि आज मैं जम्मू में हूँ और मेरे साथ कोई पीएसओ नहीं है और मैं आज आपकी मीडिया भाई की वसातत से एडमिनिस्ट्रेशन तक ये बात पहुँचाना चाहता हूँ, क्या मुझे सिक्योरिटी नहीं मिलनी चाहिए आउटसाइड के लिए? खुदा ना खास करे मुझ पे क्या होगा, या कोई भी अगर एक्टिविटी कभी भी कोई मेरे पे अटैक हुआ या मेरी फैमिली पे, तो उसकी ज़िम्मेदार एडमिनिस्ट्रेशन होगी। हालांकि मैं आज आपके सामने भी ये पेश करूँगा, जब मैंने 15 अगस्त मनाया था तो एक लश्कर तंजीम की तरफ से एक चिट्ठी मुझे घर में लगाई गई थी और उसके बाद जामिया मस्जिद जो हमारा जामिया होता है तो वहाँ पे भी एक चिट्ठी लगाई गई थी। उसके बाद टीआरएफ की तंजीम से भी एक धमकी मुझे आई है और इसमें बाज़ाब्ता तौर पर पुलिस स्टेशन चौकी खानाबल में इसका एफआईआर भी दर्ज है। तो उसके बाद मुझे कुछ दिन के बाद फिर मेरे घर को भी आग लगाया गया था, तो उसकी भी एफआईआर कापी है पुलिस स्टेशन सदर अनंतनाग में। लेकिन मेरी बदकिस्मती से कहना पड़ता हूँ कि मुझे सुरक्षा क्यों नहीं दी जाती है। अगर कल कोई भाजपा में आता है, वो रात को ज्वाइन कर लेता है और सुबह उसके साथ सिक्योरिटी होती है। 4 साल 5 साल हो गए मुझे सियासत में और बड़े पदों पर मैंने काम किया है, बड़ी एक्टिविटीज़ रही है, मगर उसके बावजूद क्या बीजेपी छोड़ के मुझे थ्रेट नहीं है? अगर इतनी सारी कापियाँ मैंने आपके सामने पेश रखी है, कितनी मिलिटेंट्स की तरफ से थ्रेट आई है, बड़ी बड़ी धमकियाँ मुझे मिली है, लेकिन क्या मेरी गलती यही थी, मैंने तिरंगा उठाया था लाल चौक में। अगर हम बात करेंगे श्रीनगर घंटाघर के लाल चौक पे सबसे पहले मैंने ही तिरंगा उठाया था। उसके बाद तरह तरह धमकी मुझे मिली थी, लेकिन तब भी मैं पीछे नहीं हटा। हालांकि मुझे लोगों के बीच में जाना होता है, क्या अनंतनाग में जब पहुंचता हूं, मेरी accommodation government boys degree college के अंदर है, और मुझे जब यहाँ मैं जाता हूँ तो वहाँ मुझे हाउस अरेस्ट किया जाता है और मुझे बाहर विज़िट करने ही नहीं देते हैं। और मेरी एडमिनिस्ट्रेशन से लगातार मैंने कई बार लेटर भी डाली थी कि मुझे आउटसाइड डिस्ट्रिक्ट के लिए सिक्योरिटी भी चाहिए। देखिए, मैं आपको सिंपल सी एक बात समझाता हूँ आज। अगर कोई लीडरशिप में किसी भी तरह की गलती हो जाए हो, क्या लोग उसके पीछे क्यों जाते हैं? फिर तो लोग ही गलत है ना। ये तो गिने चुने कुछ लोग बैठे वहाँ लोकल लीडरशिप पे जो मुझे आगे बढ़ने नहीं देता है। हालांकि उनने प्रशासन पे भी दबाव डाला था, कई पुलिस के अफसरों पे भी दबाव डाले थे कि इसको कुछ टाइम के लिए बंद रखा जाए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो सच हूँ, लीडर तो निकला है कौम के लिए। अगर मुझे कौम के लिए जान भी देना पड़ेगा, हिंदुस्तान के लिए और अपने तिरंगा के लिए अपनी जान भी कुर्बान करने के लिए, तो मैं अपने आप को खुशनसीब समझूंगा। और मैं तब भी डट कर मुकाबला किया है। तो काफ़ी लोग मेरे साथ जुड़ रहे हैं और अगर हम बात करेंगे, काफ़ी ज्वाइनिंग होती है। वो कोई ज़िला नहीं जहाँ से मेरे साथ लोग नहीं जुड़ रहे। जी बिल्कुल, पार्लियामेंट इलेक्शन के लिए मैं रेडी हूँ। उसके लिए मैंने पहले ही तैयारी करके रखे हैं। लोगों के बीच में ऑलरेडी मैं मौजूद हूँ और लोगों का सपोर्ट है माशाअल्लाह। लोगों ने मुझे चुना है, लोगों ने मुझे मजबूर किया आप पार्लियामेंट, ताकि मैं Jammu and Kashmir के लोगों की आवाज़ को बुलंद कर सकूं। और अनंतनाग राजौरी कुलगाम शोपियान से लड़ना है। किश्ती में बैठ के ही पता चलता है कि किश्ती का सफ़र तय आगे होगा कि नहीं। देखिए, ज़मीनी ग्राउंड सतह पर और ग्राउंड लेवल पर अगर हम बात करना चाहते हैं, Jammu and Kashmir भाजपा सरकार के साथ कोई नहीं है। ये तो बीजेपी ने दबाव बना के रखा है लोगों पे। तो अब जो आजकल जो जलसे हो रहे हैं वो तो दबाव की लिहाज से लोग जाते हैं। अब तो इलेक्शन के दिन, वोट के दिन पता चलेगा क्या वाकई लोग भाजपा के साथ है या दबाव भाजपा ने रखा था उन पे, मुलाजमों पे दबाव बना के रखा है। हालांकि अगर हम बात करेंगे, पिछले साल पीएम साहब आए, पीएम साहब नरेंद्र मोदी साहब सबका है, मेरा भी है, प्राइम मिनिस्टर, मैं दिल से स्वागत किया है उसको। मेरा भी पीएम है, जैसे भाजपा वालों का है वैसे मेरा भी है, फ़र्ज़ बनता है पीएम साहब की इज्जत करना है। लेकिन काफ़ी उसके बाद बहुत सारी वीडियोस भी वायरल हो चुकी है कि हमें ज़बरदस्ती से यहाँ लाया गया है और मुलाजिम को तंग तलब किया गया है कि हम आपको डिसमिस करेंगे अगर आप जलसे में शिरकत ना करें। पोलिंग के दिन लोग जवाब देंगे इंशाल्लाह बीजेपी को, क्या वो वाकई बीजेपी के साथ है। और मेरे मुद्दे यही थे खासकर Jammu and Kashmir में कि पंडित लोगों को जो आज दर दर के ठोकरे खाने पड़ते हैं, मैं चाहता हूं कि घर वापसी होनी चाहिए उनको। क्या उनकी कौन सी खता थी? अगर Jammu and Kashmir ये लोग बोल रहे हैं हालात सही है तो पंडित लोगों को घर वापसी क्यों नहीं दी जाती है? और दूसरी बात ये, एलजी साहब बड़े दावे कर रहे हैं कि श्रीनगर में हालात अब मिलिटेंसी ज़ीरो लेवल पे है। मैं कहता हूँ एलजी साहब से कि जो आपने वहाँ स्मार्ट सिटी बनाई है, वहाँ बाइक साइकिलें रखी है, तो उस पर जाके आप एक सवारी करें श्रीनगर के अंदर, मैं भी देखूँ हालात ठीक है, तभी तो लोगों को पता चलेगा ना। कहने वाले कहने से तो बड़ी बड़ी बात ही कह जाती है। अगर आजकल तो लोग भी चाहते हैं कि यंग जो है, यंगस्टर लोग हैं, यंग यूथ जो है वो उनका ही फेस अब सामने आ जाए, क्योंकि पहले भी वहाँ बीजेपी से पहले भी बहुत सारे सरकार रही है, पीडीपी की रही, नेशनल की रही, तो लोगों को भी अब पता चला है कि हमें खाली वोटों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और मैं इस चीज़ को आज आप मीडिया भाई की वसातत से कहना चाहता हूँ कि लोगों से मेरी मुअद्दबाना गुजारिश है, वो सोच समझ कर दिल की गहराई से शेख इमरान को वोट डाले और मैं पार्लियामेंट में हमेशा लोगों के लिए आवाज़ उठाऊँ।
Thank you.